तो देखो भाई, जब हाल ही में अफगानिस्तान पाकिस्तान से हारी थी, वो भी आखिरी ओवर में, वो भी दो छक्के खाके, वो भी एकदम लास्ट के बैट्समैन से छक्के खाके, तो हमें बहुत दुख हो रहा था कि इतना चीता चीता मैच अफगानिस्तान ने क्यों गवा दिया, क्योंकि उस मैच के ऊपर बहुत सारी चांसेस INDIA की डिपेंडेंट थी कि अगर अफगानिस्तान वो मैच हार जाती है तो INDIA का सफर वहीं पे खत्म हो जाएगा, और कुछ ऐसा ही हुआ। लेकिन फिर भी दुख इस बात का था कि इतना क्लोज आके अफगानिस्तान क्यों हार गई। पर कुछ भी करके हमने अपने आप को इस बात से कन्विंस कर लिया था कि भाई देखो, हारना था तो हारना था, इसमें कोई कुछ कंट्रोल नहीं कर सकता था, और हारी भी है तो INDIA भी तो हारी है, और INDIA बाहर हो रही तो अपनी गलती से हो रही है ना। पर पर भैया कल के मैच में जब श्रीलंका ने पाकिस्तान को हराया, वो भी इतने बुरे तरीके से हराया, और जहां INDIA इतने क्लोज मैचेस हारी थी, दोनों ही मैचेस लास्ट ओवर में जाके हारी थी, तब लगा कि काश अफगानिस्तान वो मैच जीत गई होती तो कसम से मजा आ जाता। लेकिन कल जिस तरीके से भैया श्रीलंका जीती है, उसके बाद से अफगानिस्तान की उस हार का इतना बड़ा दुख हो रहा है कि क्या बताएं। मतलब सोच के देखो, अगर गलती से भी गलती से भी उस दिन अफगानिस्तान जीत गई होती, जो कि वो जीत ही रही थी, पता नहीं भाई फुल टॉस क्यों डाली उस भाई ने, अगर गलती से जीत गई होती तो पाकिस्तान भैया बाहर हो चुकी होती और INDIA फाइनल में पहुंच गई होती। और मुझे तो ये लगता है कि ये जो खुशी होती ना INDIA की पहुंचने की, ये इससे भी ज्यादा होती अगर INDIA जीत के पहुंच रही होती, क्योंकि यहां पे हमारी एक्सपेक्टेशन खत्म हो चुकी थी और यहां पे जाके अगर INDIA क्वालिफाई कर रही होती तो भैया मतलब बवाल मच जाता। लेकिन फिर से कर भी क्या सकते हैं, और फिर से हमारे पास यही है बोलने को कि जो हो गया सो हो गया, जाने दो, क्या ही कह सकते हैं। हम तो अब भी इसी खुशी में जी रहे हैं कि भैया Virat Kohli ने शतक मार दिया और क्या चाहिए, पर फिर भी भैया कल के मैच के बाद ना दुख बहुत ज्यादा हुआ मुझे। वैसे अगर आप लोग भी बहुत ज्यादा दुखी हैं तो बी सी सी आई टीवी पे जो भैया rohitsharma और Virat Kohli का इंटरव्यू आया जो कि मैच के बाद हुआ था, वो फुल इंटरव्यू एक बार जाके देखिएगा, आपके चेहरे पे मुस्कान जरूर आएगी। और खासकर वो इंटरव्यू उन लोगों के मुंह पे तमाचा है जो बार बार रोहित कोहली रोहित कोहली करते रहते हैं कि कोहली रोहित से जलता है, रोहित कोहली से जलता है, उन लोगों के ऊपर ये बहुत ही बड़ा तमाचा जैसा मैंने कहा। पर स्टिल जैसा मैंने कहा कि अगर आप थोड़े से भी दुखी हो रखे हैं, एक बार वो इंटरव्यू जाके फुल प्ले करिएगा, आराम से बैठ के देखिएगा, कसम से आपको मजा आ जाएगा। और मैं एक चीज बार बार कहता हूं कि ठीक है भाई, हम क्रिकेट इसलिए देखते हैं कि भैया देशभक्ति है, INDIA को जिताना है, लेकिन उससे भी बड़ी चीज है हम क्रिकेट देखते हैं मजे के लिए। और भैया ये मजा जो दे रहा है ना इंटरव्यू, जैसा मैंने कहा कि भाई तुम खुश हो जाओगे। बाकी खुश तुम एक और चीज देख के हो सकते हो कि भैया जब से Virat Kohli ने शतक मारा, जैसा कि आपको पता ही है कि पूरे देश भर से उनको बधाइयां आ रही हैं, लेकिन सबसे कमाल की जो बधाई आई है उन्हें आई है उनके सबसे जिगरी दोस्त से, जो कि है ए बी डी विलियर्स। क्योंकि जैसी Virat Kohli ने शतक मारा भैया डिविलियर्स ने उनके साथ फोटो ही डाल दी और कहा कि भैया यही तो वेट कर रहा था मैं इसी दिन का कि Virat Kohli शतक मारे और भैया हम सेलिब्रेट कर सकें। इतना तो डिविलियर्स साउथ अफ्रीका के लिए पोस्ट नहीं करते, मैंने देखा है, जितना वो INDIA और INDIA के प्लेयर्स के लिए पोस्ट कर देते हैं। भाई तुम डिविलियर्स को ना पूरे तरीके से इंडियन मान सकते हो। लेकिन अब मैं तुम्हें बताता हूं सबसे कमाल की बात। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया गेम के बारे में बताने वाला हूं जिसका नाम है the aviator, और ये आपको मिलेगा बहुत ही अच्छी लाइसेंस वेबसाइट पे फोराबेट डॉट कॉम। सच में मेरे और मेरे दोस्त इसको घंटों तक खेलते हैं क्योंकि इसमें मजा भी बहुत आता है और थोड़े बहुत पैसे भी जनरेट हो जाते हैं। इसे आप किसी भी डिवाइस पे खेल सकते हो, बस थोड़ी सी पेशेंस चाहिए, आओ मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे खेलते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने खेल शुरू कर दिया है और इंटरफेस कितना कूल है इसका। अभी मैं बेट कर रहा हूं सौ रुपए, जितना ज्यादा ये प्लेन ऊपर जाएगा उतनी ही ज्यादा हमारी विनिंग बढ़ेगी। बस इसे हमें सही टाइम पर रोकना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम जीत चुके हैं वन एट्टी सेवन रुपीज। तो ये बहुत ही बढ़िया है स्टार्ट के लिए। तो एक बार दोबारा से ट्राई करते हैं। अरे इस बार कुछ भी नहीं बना, चलो एक बार और ट्राई करते हैं। इस बार टू एक्स एक्टिवेट हो गया है, ये फोर एक्स तक चला गया है और हमने करा कैश आउट और हम इस बार जीते फोर फिफ्टी टू रुपीज। लगभग हमारा पैसा पांच गुना हो चुका है। तो आज के लिए इसे बंद कर देते हैं, बाकी नेक्स्ट टाइम करेंगे। और तीस सेकंड के हिसाब से काफी अच्छा पैसा बना लिया हमने। बाकी यहाँ पे आप अपनी सारी विनिंग बहुत ही आसानी से विड्रॉ कर सकते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा। और मैं ये भी बता दूं कि ये माइक देख रहे हो रोड का, ये भाई ने फोरा बेट के ही पैसों से खरीदा है। The aviator game को फोरा बेट पे ढूंढने के लिए आपको बस रजिस्टर करना है, डिपॉजिट करना है, कैसीनो में जाने के बाद ऑल गेम्स पे टैप करके आपको सर्च करना है the aviator और आपको वो गेम वहां मिल जाएगी। Paytm, U P I, PhonePe, Google पे, आप किसी के थ्रू भी यहां पे डिपॉजिट कर सकते हो और आप जितना ज्यादा डिपॉजिट करोगे उतना ही ज्यादा चांस होगा आपके जीतने का। डिस्क्रिप्शन और पिन comment में दिए लिंक से अगर आप यहां पे डिपॉजिट करते हो तो आपको इस डिपॉजिट पे बहुत बड़ा बोनस भी मिलेगा। तो जाएं फोरा बेट पे जाके रजिस्टर करें और अच्छे से खेलें। Good luck. तो जैसा मैंने कहा था कि अब मैं आपको एक बहुत ही कमाल की बात बताता हूं, तो वो कमाल की बात यह है कि चलो इंडिया एशिया कप से बाहर हो गई है, पर उसके बाद से rohitsharma को बहुत ज्यादा ट्रोल किया जा रहा है। और ये ट्रोलिंग उनकी कैप्टनसी या किसी और चीज के लिए नहीं हो रही है, बल्कि एक अनोखी चीज के लिए हो रही है। अब जैसा कि आपको पता ही होगा कि rohitsharma Afghanistan के खिलाफ खेले गए आखिरी मैच में अवेलेबल नहीं थे, तो उसके बाद से सभी लोगों ने जाकर rohitsharma को ट्रोल करना स्टार्ट कर दिया कि भाई इनको कितना आराम करना होता है, इतना आराम करके ऑलरेडी आए हैं, यहां पे भैया कुछ मैचेस खेले थे और इनसे पूरा एशिया कप भी नहीं खेला गया, और वहां भैया सोलह सोलह चौदह चौदह मैचेस लगातार खेल देते हैं I P L में, भले ही बाहर हो जाएं फिर भी खेलते हैं, लेकिन जब बात आती है इंडिया से खेलने की तो नहीं खेलना है। तो देखो मैं तो इस पे यही कहूंगा कि भाई नहीं खेला तो कोई दिक्कत नहीं है ना, रेस्ट चाहिए होगा रेस्ट कर लिया। और वहां पे देखो I P L में क्या है कि भाई चौदह मैच के बाद I P L and हो जाती है, इंडिया के लिए खेलना एंड नहीं होने वाला है। और इस टाइम पे लोग थोड़ा और कम रिस्क ले रहे हैं क्योंकि भैया बहुत बड़े बड़े टूर सामने हैं, थोड़ा सा भी रिस्क लेना बनता नहीं है। Hardik Pandya को भी छोटे मैचेस में बार बार रेस्ट इसलिए दे रहे हैं क्योंकि गलती से भी भाई इस मोमेंट पे हम किसी प्लेयर की जो इंजरी है वो बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। ऑलरेडी भैया बुमराह की कर ली है, हर्षल पटेल की कर रही है, रविंद्र जडेजा की कर ली है, और फालतू में सिर्फ ऐसा ही मैच खिलाने का क्या फायदा जहां पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। इसके बाद तो देखो सारे मैचेस खेलने ही हैं, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज खेलनी है, साउथ अफ्रीका के खिलाफ सीरीज खेलनी है और फिर वर्ल्ड कप भी खेलना है। वहां पे भैया रेस्ट वाला नाटक नहीं चलेगा ना। तो भाई उन लोग को जिसको रेस्ट देना ठीक लग रहा है, मैं कह रहा हूं रेस्ट दो भाई। देखो इंजरी वाला जो नाटक होता है ना, उससे बेहतर है कि भाई रेस्ट कर लो ऐसे मैचेस में। अगर इंपॉर्टेंट मैच होता तब वो रेस्ट ले रहे हो तो समझ में भी आता, पर जाहिर सी बात है कि वो खुद उसमें रेस्ट नहीं लेंगे भाई। बाकी एक और कमाल की बात यह है कि भैया जब इंडिया अफगानिस्तान के खिलाफ जीती और उसके बाद उस मैच में जो कप्तान थे KL Rahul, और वो जब प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए गए, उनसे पूछा गया कि आपको नहीं लगता है कि viratkohli को ओपनिंग करनी चाहिए। अब आपको पता ही है कि भैया KL Rahul ओपनिंग करते हैं, rohitsharma ओपनिंग करते हैं, तो KL Rahul को लगा कि यार ये मुझसे ऐसा क्यों पूछ रहा है, एक तो मैं ओपनिंग करता हूं ये भी फिक्स है, और मेरे साथ जो ओपनिंग rohitsharma करते हैं वो तो बिल्कुल ही फिक्स है, तो ये मुझे से ऐसा क्यों पूछ रहा है कि आपको नहीं लगता कि viratkohli को ओपन करना चाहिए? तो इस पे KL Rahul ने यह जवाब दिया, तो फिर आप क्या चाहते हैं कि मैं खुद ही बैठ जाऊं क्या? मतलब भाई KL Rahul पूरे तरीके से कन्विक्टेड है कि भाई कुछ भी हो जाए ओपनिंग करना है और INDIA को जिताना है। और भाई देखो थोड़ा बहुत उनको भी क्रिटिसाइज किया गया, मैं तो कहूंगा अच्छा खासा क्रिटिसाइज किया गया एशिया कप में, लेकिन स्टिल स्टिल कहीं ना कहीं भैया एक दिल के कोने में हम जानते हैं कि KL Rahul जैसे जो बैट्समैन है ना वो आसानी से नहीं मिलते हैं। और भले ही आपको लग रहा होगा कि जो एक उनकी अच्छी पारी आई है वो आई भी अफगानिस्तान के खिलाफ है, पर देखो यार एक बात सच है, जब बंदा सर्जरी वगैरह करा के आता है ना तो थोड़ा सा भैया वापस से मोमेंटम पाने में टाइम तो लगता है। अगर आप दो तीन साल तक साइकिल वगैरह भी नहीं चलाते हो, जो आप सात आठ साल से चला रहे थे, तो बहुत टाइम बाद अब जब पहली बार साइकिल पे बैठते हो ना थोड़ा सा अजीब लगता है, थोड़ा सा स्लो चलाते हो, थोड़ा सा अजीब लगता है ब्रेक लगाने में। आपको आदत हो गई होती है भैया बाइक में ब्रेक लगाने की, तो आप साइकिल में नहीं लगा पाते हो। तो भाई सर्जरी वर्जरी बंदा करवा के आया भैया, हाथ पैर में थोड़ा भैया खून खराबा हुआ है, काट पीट हुई है, उसके बाद बंदा पिच पे उतर रहा है, थोड़ा सा टाइम लगता है मोमेंटम में। और देखो शर्त लग, मैं आपसे शर्त लगा रहा हूं कि आप लोग कह रहे होंगे कि भाई इसकी जगह इसे ले आओ उसे ले आओ, लेकिन KL Rahul अगर थोड़ा बहुत भी फॉर्म में आ गए ना, वो उन लोगों से बेहतर हैं जिन लोगों को आप एक्सट्रीम फॉर्म में भी देखेंगे, उनसे बेहतर KL Rahul परफॉर्म कर सकते हैं। क्योंकि देखो भाई KL Rahul के पास वो क्वालिटी है जो बहुत ही कम लोगों के पास होती है कि KL Rahul को टिकना भी आता है, पारी चलाना भी आता है और जरूरत पड़े तो चौके छक्के लगाना भी आता है। तो ऐसे वक्त पे जरूरी हो जाता है कि हम थोड़ा सा क्रिटिसाइज करने की जगह थोड़ा सा भरोसा भी दिखाएं। हाँ सही है भैया, खराब परफॉर्म करा है उसकी वजह से INDIA हारी है तो गरिया लो, लेकिन स्टिल बिल्कुल ये नहीं भैया बाहर करो इसे, बाहर फेंको, ये बोझ है, ऐसा नहीं करने का। भाई मैं सच बता रहा हूं, KL Rahul अगर चल गए ना तो वो बहुत ज्यादा लोगों से अच्छा ही कंट्रीब्यूट करेंगे। वैसे जो भी ये वीडियो देख रहा है आप लोग का इस चीज पे क्या कहना है comment में जरूर बताइएगा कि क्या KL Rahul का जो कंट्रीब्यूशन रहेगा वर्ल्ड कप में वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा कि या वो टीम के लिए बोझ रहेंगे। जो भी वीडियो देख रहे हैं जैसा मैंने कहा comment में जरूर बताना। बाकी अब अपन जल्दी से देख लेते हैं कि कौन है आज के क्रिकेट स्टार जिन्होंने भेजा है अपना सवाल हमारे Instagram के द्वारा। तो उनका नाम है तनु ट्वेंटी फोर, जो पूछते हैं भाई आपको क्या लगता है रोहित और विराट का कितना इंपॉर्टेंट रोल रहेगा आने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए, और एक सवाल कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए कौन प्लेइंग इलेवन में होना चाहिए, Rishabh Pant या Dinesh Karthik. तो सबसे पहले जो आपने सवाल पूछा है कि viratkohli और rohitsharma का कितना इंपॉर्टेंट रोल रहेगा, तो बहुत ही आसान शब्दों में इसका जवाब देता हूं कि बहुत बड़ा रोल रहेगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहेगा, इसके अलावा कोई और इसका जवाब नहीं है। और दूसरा सवाल जो आपने पूछा है कि Rishabh Pant और Dinesh Karthik में से किसे रहना चाहिए, भाई मैं तो ये कहूंगा कि देखो Dinesh Karthik को तो रहना ही चाहिए क्योंकि अभी उन्होंने कुछ खराब नहीं करके दिखाया है। बट ये सच है कि आपने जो सवाल पूछा है वो वर्ल्ड कप को लेकर पूछा है, तो अभी भैया जब साउथ अफ्रीका के खिलाफ सीरीज होगी, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उससे पहले सीरीज होनी है, तो उसमें हमें और ज्यादा क्लियर हो जाएगा कि क्या पंत सच में बिल्कुल भी हिटिंग नहीं कर पा रहे हैं और क्या Dinesh Karthik जब भी जरूरत पड़े उस तरीके की हिटिंग कर सकते हैं मोस्ट ऑफ the matches में। ये पूरी कहानी और तरीके से क्लियर हो जाएगी। एशिया कप में तो भैया उनकी बैटिंग ही नहीं आई, बॉलिंग करा के उनको खुश करना पड़ा, तो अभी बहुत क्लियरली मैं चीजों को नहीं कह सकता हूं और आपको भी अभी जज नहीं करना चाहिए। पर एक चीज आपको जरूर करनी चाहिए कि अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो भैया डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है हमारे इंस्टा पेज CricBaazi With Joshi का, कुछ नहीं करना है, वहां पे जाना है, फॉलो करना है, सवाल भेजना है। जो सवाल हम अपनी आने वाली वीडियो में आपके नाम को शॉर्ट आउट फीचर करेंगे। डिस्क्रिप्शन और पिन comment में दिए लिंक से फोरा बेट को चेकआउट करना ना भूलिएगा, क्योंकि अगर आप उस लिंक से वहां पे जाते हैं तो आपको आपके फर्स्ट डिपॉजिट पे बहुत बड़ा बोनस मिलेगा। और जो सवाल मैंने आपसे पूछा है कि क्या KL Rahul India के लिए वर्ल्ड कप में एक बोझ रहेंगे या फिर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे, इसका जवाब भी comment में जरूर देना। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जो भी ये वीडियो देख रहा है अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।